अचानक करीब करीब सारे दस बजे मेरे हैं आ गए और उन्होंने बोला जो हमें कुछ काम करना है आप लोगों के साथ और मुझे एक डेक्स बनाना है आप लोग सहजोग करो तो हम लोगों ने सबकु मेरे साथ करीब चार सारे चार गळंटा तक काम किया और हसते बोलते रहें सब के साथ बात करते रहें हमारे पास संब्हेंज करते है're हम भी साथ हमें करते रहें आये आचानक, बुला क्याका काम करने रहे हैं, साइटेबल बना रहते हैं, इसमें लगे हम भी पेच उचका से लगे लेख़े, दराज बनाने लगे, ठोका दराज भी कसा है, चैनल भी कसा है, बहुत अच्छा लगा, शाथ में काम किया हैं, इसे लगा कि हम लोग सब भाई अपना कर रहे हैं ऐसे कम किया है और आये भी तो कहाने मतलब आम आदमी की तरह नहीं आपर काम किये मसीन भी चलाए जाली मसीन चलाए उसके बाद हम लोगों ने बहुत अच्छे हसना बोलना बिलकुल चल नहीं उनकी बात में सकल पे तो ऐसी छल नहीं बिलकुल बहुत ही खुला बात करते हैं खुला और उन्होंने बोला है जो हमारे पिता जी हमको काम सिखा रखा है कभी केकर रखाना के लिए पूछे तो बोले मैं ठीक है लोग दिखाएंगा, हम भी खालेंगे, खाना में था रोटी और दाल और मटर का सबजी, मटर पनिर का सबजी, और खाय बढ़िया, बने अच्छा खाये, खाने में कोई इसकी चाहत नहीं थी, हम यह नहीं खाते हैं, चाह हमारा कोई अलग से होना है, कुछ नहीं, हम लोग पूरा सारे चार घंटा लगे रहे हैं। कब से कर रहे हैं, फिर उसके साथ में काम करने लगे। जब से टेबल तयार किये हैं, एक साथ ही करके। बहुत अच्छा लगा है कि भाई कभी सोचे ने थे इतने बड़े नेता आएंगे हमारे पास, और साथ में बैठके करेंगे। आपने बोला है, जैसे बड़े बड़े फंड आते हैं, जितना आप लोग मेहनत करते हैं, उसे इसाब से पैसा नहीं मिलता है। तो उसके बाड़े में बात किया हैं कि आगे कड़े पर क्या कटना पड़ेगा। जो अब कुछ सुन रहा है आदमी, तो कह रहा है जो भाई यह कैसे हो गया। जो राहूल गांधी तुम्हारे पास आकर के काम किया, खाया, चाय पिया, वहाँ चार घंटे गुजा रहा है, सारे चार घंटा।